देखिए दुनिया में जितने लोक बिद्वान हुए उन्होंने बताया कि गरीवी से निकलने का तीन ही रास्ता है पहला रास्ता है पढ़ाई अगर आपका बाल बच्चा पढ़ लिख जाएगा पन लिखे नौकरी पाजाएगा तो आप गरीवी से निकल सकते दूसरा रास्ता है जमी अगर आप पढ़े लिखे नहीं है आपके पास जमीन हो तो खेती किसानी करके भी आप अपना जीवत सुधार सकते हैं और तीसरा रास्ता है पैसा पूझी अगर आप पढ़े लिखे नहीं है आपके पास जमीन भी नहीं है लेकिन अगर पैसा हो पूझी हो कोई कर्ज भी दे दे तो कोई न कोई छोता मोटा रोजी रोजगार बैपार दुकान करके आप अपना जीवत सुधार सकते हैं यही तीन रास्ता है नौकरी, खेती और बैपार नौकरी करने के लिए पढ़ाई चाहिए खेती करने के लिए जमीन चाहिए और बैपार करने के लिए पूझी चाहिए अगर आप विहार में ध्यान से देखिएगा तो आपको पता चलेगा कि यहाँ ज़्यादा तर लोगों के पास यह तीनों में तीनों चीड नहीं यहाँ जो गरीब है उसके बच्चे के पास पढ़ने का सुविधा है ही नहीं तो जब आपका बच्चा पढ़ेगा ही नहीं तो आपका अंपढ़ बच्चा उसको कोई डाक्टर, इंजिनियर, कलक्टर नहीं बना सकता है उसको जीवन भर मजदूरी ही करना पढ़ेगा यहां किसलिए खेती से आपका जीवन नहीं सुदरा क्योंकि जितने लोग आप यहां बैठे हैं सो में साथ आदमी के पास, बिहार में सो में साथ आदमी के पास एक धूर जबीन है ही नहीं तो खेती करेगा कईसे आज जो चालिस आदमी खेती कर रहा है, वो कमाने के लिए खेती नहीं करता है वो खाने के लिए खेती करता है तो आपके पास पढ़ाई का साधन है नहीं खेती से आमदनी है नहीं और रोजी रोजगार वैपार करने के लिए पैसा कुझी है यह नहीं तो आप गरीबी से निकलिएगा कई से, सरकार चाहे सरक बना दे कि बिजली ला दे, आपको चार किलो हनाज दे दे, कि सरकार आपको सिलिंडर बांद दे, आपने देखा ये साथ सरकारों ने ये काम किया है, फिर भी आपका गरीबी खतम नहीं हुआ, गरीबी खतम तब होगा, जब आपके बच्चों के पढ़ने का उपाए हो, जब आपके खेती से आपको आमदनी हो, और घर घर, लोगों को रोजी रोजगार बैपार करने के लिए पैसा पुंजी दिया जाए।